दोस्तों यह है कमपिडराइज्ड वोशिंग मशीन जो वोईस कमांड पर चलती है तुलाई खोजी अंकल यह मशीन बैटरी से चलती है या बिजली से इस मशीन को चलाने के लिए ना बैटरी की जरुरत है और ना ही बिजली की ओई खोजी जी यह क्या है यह तो चिप है जिसे निकालने से मशीन में माल फंक्शन होता है खोजी अंकल यह मशीन ने क्या कर दिया है चाचा ने मशीन की चिप निकाल दी है अब मशीन आउट ओफ कंट्रोल हो गई है कोई इसको रोक है अब मशीन को रोकिये चाचे पावर बटन आउप कर दे वह लेकिन पावर बटन तक तो मेरे हादी नी पहुंच रहे खोची से किची खोजी अंकल मशीन आपने बनाई है तो इससे कंट्रोल करने का कोई दूसरा उपाई भी तो आपको पता होगा अतीजे इस चिप को किसी भी तरह मशीन के अंदर पहुंचाना होगा और कोई उपाई नहीं कुछ तो करना पड़ेगा ओहो किसने गंदे कपड़े हैं कपड़े ओ आइडिया अब नुमारी धुलाई करता हूँ मशीन हो जाओ रेडी डाल रही है और चाचू मशीन को क्यो रोक दिया आपने इसके अंदर चिप पहुंचाने का यही मौका था मशीन कंट्रोल में हो जाते और आप भी छूट जाते प्हुआ प्टीजेग प्टिजेग पच्छाओ चलो, जान बजबे, यस लाई, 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 लाई अरे नहीं, अब मुझे क्यों अंदर डाज़े हो अरे बावड़ी भूज, मैसकी भूज, और बिना पेड़ के फल की तरह कहां से आठ दबका, बहुत दूर, गाड़ी रोक गाड़ी तो अउपर वाड़ा ही रोक सकता है मैडम जी, मेरे बसकी तो ना है अरे बहुत दूर, शीशा दिखा, सारा मेक अप कराप कर दिया यह क्या अरे यह मैडम जी की स्टाइल है खुलाई, खुलाई, खुलाई कानून के हाथ और बंदूकनी की लाच से कोई ना पत सके है आइडिया, वाशिंग मशीन पानी से चलती है, अगर उसका पानी आइस में कनवर्ट हो जाए तो मशीन रुख जाएगी ओए, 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 कहा पसा दिया ओए, वापती जै, क्या अद बाग लेकाया है अदर का पानी पर्ट का बन गया है अदर का बस दिशी की कमी थी खलाए, खलाए, खलाए खलाए, खलाए खलाए, खलाए खलाए मेरा पीचा ओए, खोची सिंग, ओए, यो क्ये उल्टे सीधे नए एक्सपरिमेंट करता रहे, ओथारे इस नए नमूने ने पूरे शहर को परिसान कर रखा से अब तो चिपी टूट गई मेडम जी, अब इस मुसीबत को रोकने का कोई उपाय तही है उपाय तो बस एक ही है कि मशीन को डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, मगर कैसे अब आए आलिया सब्सक्राइब आप कहां चले गए चाचू पती जे के रते चाचा को कुछ हो सकता है क्या कि क्याचू पती जे को क करे चाचू पती जेसा है कि अबाई काचू अबाई सकता है ओहो चाचु बैंक चाने में देरी हो रही है अब चलिए ना ओहाँ पती जे चल और ये ले तेरे लिए एक पैंसली ओहो चाचु रास्ते में गड़े हैं या गड़े में रास्ता कुछ समझ ही नहीं आ रहा है ओ वो देख पती जे सिजेशन बॉक्स एक अच्छे नागरी खोने के नाते हमारा फर्ज बढ़ता है कि हम इस शहर के विकास के लिए सही सुजाव दें मुझे वो पैंसल दे ओ इस तुट्टी फुट्टी सडक को इतना स्मूध बना दो जैसे की पकड़ अरे चाचु ये रास्ता तो सच में वक्षण जैसा बन गया है ये स्कूटर में चाड़ कितना तेज कैसे चल रहा है अरे तारी पिसल यू रही है अरे जिसके नसीब में जितना है उसे उतना ही मिलेगा हाथ उपर कर लो दोस्तों अपनी जगह से कोई नहीं हिलेगा क्या इस पैंसिल से लिखी बात सच हो जाती है मुझे चेक करना होगा जंका की गन से खोली की जगह गुलाब निकले शुक्रिया चोर जी मुझे बहुत पसंद है बक्वास बंद करो सारा पैसा मेरे हवाले कर दो चल्दी अब ये मुस्वत ढोलगी के सिर पर गिरेगे कोई ढोलगी पाई तुम्हों क्यों लोगों को ड्रा रहे हो ये बंगा हवा में ही रुक जाए चाचा होश यारे नहे और हाथ उपर ये सारे नोट के बंदल पत्थर बन जाए जिज्ये लगता है कुछ जादा ही पैसे लूट लिए आप बंदूपीजी की लाद आकर डंका ढोलकी को लगे रभ बावडी बूझ भास की पूझ मेडम जी कहां जा रहे हो मैं अभी आया इतनी लंबी छलांग अगर मेडम जी ने स्पोर्ट्स में लगाई होती तो आज रिकॉर्ड बनता कौन कहता सा है कि पुलीस वक्त पर नहीं पहुचती है कानून के हाथ और बंदूकनी की लाच से कोई ना पत सके है बंदूकनी जी ये सारा कमाल इस स्पेशल पैंसिल का है इससे जो भी लिखो सब सच हो जाता है ये पथर फिर से पोट के बंडल बढ़ जाए जब जो हुआ कर जाओ वो टोलकी भी जल्द ही पकड़ा जाएगा तंका ढोलकी ने बैंक का क्या हाल कर दिया आज के लिए बैंक बंद करने की क्या जुरूरत है मैं हूँ ना सब ढीक कर दूँगा अपनी से स्पेशल पेंसल से ये सारी तुटी हुई कुरसियां फिर से जुड़ जाए क्यों चाचा स्पेशल पेंसल काम नहीं कर रही जीचे की हतकारी खुल जाए बंदूपनी की चीप का टायर पंचर हो जाए पावडी पूच भैंस की पूच और का भाग रहा से बंदूपनी के रास्ते में एक बड़ी दीवार आ जाए वाव वाव करामाती पैंसल दिखा अपना कमाल पैंक के सारे पैसे चलकर मेरे पास आ जाए रहने दो चाचा ये आपके स्पेशल पैंसल के बस की बात नहीं है वो ये पैसे कहा जा रही है चाचू आपके हाथ में एक मामूली पैंसल है लगता है स्पेशल पैंसल किसी गलत हाथ में चली गई है हमें इन पैसों का पीछा करके उन चोरों तक बहुशना होगा जीजे, ये क्या कर दिया? तुमने पैसे लिखे, इसलिए बैंक से कॉइन्स आ रहे हैं, रूपिये लिखते तो नोट आते, अब इन चिल्लर का हम क्या करेंगे? अरे ये क्या, पैसे पेड़ नहीं उखते हैं, पर रास्ते पर खुल्याम घूम रहे हैं, तुम्हारी सही जगा मेरी जेब में हैं, ये तो चीटिंग है, आ, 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 डंका ढोलकी, स्पेशल पैंसिल तो तुम्हारे हाथ लग गई, पर उसका सही इस्तिमाल करना तुम्हें नहीं आया, अगर मैं तुम्हारी जगा होता, तो पैसे नहीं, पूरा लॉकर ही मंगवा लेता, और लिखता कि बैंक का लॉकर मेरे हाथ में आ जाए, बात तो ये सह इस लॉकर को मेरे हाथों पैसे हटाओ, भतीजे ज्यादा होश्यार बन रहा है, अब देख मैं क्या करता हूँ, चाचा भतीजा एक रसी से बन जाए चाचा और पतीजे पर एक रॉकेट का हमला हो, वे पतीजे, वे आप क्या होगा, चाचू, आप सास अंदर कीचिए, बच गे, नहीं बचे, चाचू, धोलकी ने लिखा कि चाचू और भतीजा पर एक रॉकेट का हमला हो, यानि रॉकेट हम दोनों पर साथ में हमला करेगा, पर अगर हम साथ में नहीं होंगे, तो रॉकेट किसी एक पर हमला नहीं कर पाएगा, तो चाचू अलग-अलग दंका धोलकी, आज मैं मान गया कि आप जैसा महान कोई नहीं, पुई पती जे ये तू क्या बोल रहा है, चाचू, मैं तो कहता हूँ आप भी मान लो कि फंटूशनगर के असली हीरो दंका धोलकी ही है, इनके जैसे शक्तिशाली, स्मार्ट और इंटलिजन चोर हमने नहीं देखे, क्या आप मुझे आटोग्राफ देंगे प्लीज, आटोग्राफ? जरूर, जरूर, आखिर ये भतीजा हमारे सामने हार ही गया, ये लो आटोग्राफ, तंका और धोलकी, अब जरा पढ़ना तो ये पूरी लाइन क्या बनी है, तंका और धोलकी पर एक रोकेट का हम क्या नहीं? अरे मार दिया रे इतने चोटे पेंसिल के टुकडे का क्या करेगा बती जै? तंका ढूलकी को पंटूशनगर की जेल पहुचा दो जिचा हमसे पंगा लेने का होगा पुरा नतीचा, क्यों वही चच्चा? वह हाँ, पतीचा झाल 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 झाल